What's up guys, I hope you are doing well, I am Veer, Welcome to Study Lover काफी शानदार टोफिक आज हम लोग discuss करने जा रहे हैं जिसका नाम है National Human Right Commission हिंदिये बोलते हैं राष्टिय मानव अधिकार आयोग हम लोगोंने कुछ दिनों पहले भी discuss किया था क्या क्या discuss किया था, उसमें हम लोगोंने SC के लिए देखा था और ST के लिए देखा था जो हमने National Commission देखे थे SC और ST के लिए उसमें भी यहाँ पर उनके अधिकारों की बात की जारी थी पर यहाँ पर ना कोई SC है ना कोई ST है ना किसी religion और ना किसी caste की बात की जारी है यहाँ पर बात की जारी है human की यहाँ पर बात की जारी है मानव की तो कोई भी मानव हो, कोई भी human हो चाहे किसी भी caste का हो, किसी भी religion का हो उसके right क्या होते हैं और किस तरीके से उनका right का कोई हनन न कर सके उसके लिए ये commission बनाया गया है तो यहाँ पर देखा जाता है इसको बोलते है National Human Rights Commission तो देखें ये हर एक मानाव के अधिकार की बात करता है हमारी country के अंदर और बाकी इसके बारे में सारी information आप लोगो आगे lecture में जानने को मिलेगी इसका गठन जो हुआ था वो 12 October 1983 में हुआ था इसके बाद में अगर मैं इसको आप लोगो बताऊं ये एक statutory body है statutory body वो body होती है जो Parliament के दौरा Parliament House में पास करके बनाई जाती है लोग सभार, राजसभा और प्रेजिनेट के signature करके Constitutional body नहीं है क्योंकि Constitution में amendment करके इसको Constitution में नहीं रखा गया है तो statutory body है, दूसरी बात का है ये established की गई थी 1993 में 1993 में 12 October का आप लोग इसका नाम याद रखेगा, इसका जो act था वो निकल के आता है यहापर जो निकल के आता है वो Protection of the Human Rights Act ठीक है 1993 तो act भी इसी time का बनाई है तो ये act याद रखेगा और ये act फिर amend भी किया गया है, मतलब इसमें change भी लाए गई है वो लाए गया है 2006 में तो ये amendment क्या किया गया है यहापर ये भी आप लोगों को जानने को मिलेगा पर लेकि next lecture में, क्यों? क्योंकि next lecture काफी चोटा होने वाला है State Human Rights Commission का, तो हमाँ पर ये वाला lecture है, इसके question और यहाँ पर जो amendment हुआ है, वो सारी बाते भी मैं उसी lecture में डाल दूँगा, ठीक है? जिसे कि आप लोगों को अच्छा, अच्छे से वाहाँ पर पर लेक्चर भी थोड़ा ठीक ठाक हो जाए, ये लेक्चर में यहाँ पर इसमें काफी कुछ point आप लोगों डिस्कस करने के, तो ये लेक्चर ठीक ठाक length का हो जाएगा अपने आप में, इसके बाद में अगर यहाँ पर मैं बात कुरूं, जो इसका constitutional watchdog के बारे में discuss किया था, आप लोग नीचे comment box में बताइए, वो कौन सी watchdog थी, और एक lecture में नहीं, मैंने दो या तीन lecture में इसके बारे में discuss किया है completely, तो आप लोग नीचे comment box में चारो watchdog के बारे में बताइए, और उनके सामने ये भी लिखेगा कि वो किस-किस field से related है, मतलब किस-किस area में marriage system वगारा देखती है, किस-किस area में क्या-क्या काम करती है, okay, answer जरूर देना है, इसके साथ में अगर बात की जाए आगे, इसका focus रहता है, right जो होते हैं हमारे किस तरीके से हमारे आपर liberty है, किस तरीके से सब equality right दिए गए हैं, जो हमारे अधिकार दिए गए हैं, तो हम किस तरीके से हमारी society में उनको implement करना है, और कोई इनको हनन ने कर दे, उत सब के लिए ये watch dog का का काम करता है यहापर National Human Rights Commission, okay, कुछ इसके objective है, जिन objectives पर यह काम करता है, कि यह proper objective है, इसके इसके हिसाब से यहाँ पर काम करेगा, सबसे पहले तो जो हमारे आपर institutional arrangements है, कोई भी institution हो, हमारे आपर चाहिए central government का हो, चाहिए state government का हो, अगर कहीं पर कोई गलत काम हो रहता है, तो यह true motor action हो आपर ले सकता है, और बोल सकता है, कि यहाँ पर मुझे, आप लोग अपना जवाब दीजे, कि यह ऐसा गलत काम यहाँ पर क्यों हुआ, कई बार आप लोगों ने देखा हो गए tribal community वाले area में, मतलब कुछ दिनों पहले अभी Odisha में क्या हुआ था, बहुत सारे बच्चे भुकमरी की वाज़े से मारे गए थे, तो National Human Rights Commission ने अपने आप action लिया, और पूछा state government से, कि ऐसा क्यों हुआ है, आप पर मुझे जवाब दीजे, ठीक है, तो वो सारी बाते क्या-क्या होती है, वो सब आप लोग को आगे जानने को मिलेगी, तो institutional arrangement है, उस पे धंग से काम कर सके वो अपना और पूरे entire country पे focus देकर ये चलता है, तो ये इसका काम होता है, दूसरा, underline करता है government के जो commitment होते हैं, ताकि वो अपने commitment पर अच्छे से focus दे सके, इसके साथ में आप लोग देख सकते है next, जो इसका objective है, कि जो भी government के द्वारा यहाँ पर plan चलाये गई है, वो धंग से अगर implement हो रहे हैं, तो उनको साबासी भी देता है, और उसको और standard करता है, मतलब उसको और बताता है, कि यहाँ सही direction में जा रहे हो, तो इस तरीक से जोगी नेनो-magazine वाला लेक्चर ले रहा था, मतलब मैने सोचा नहीं था कि मौर्निंग में इतने सारे students उट जाएंगे, तो मुझे बहुत अच्छा लगा वो मतलब इतने सारे students lecture देखने के लिए morning में ही उठ गए तो वह काफी अच्छी वात है देखिए आप इस lecture के साथ में अपना time table schedule अपना set कर सकते हैं अगर आप morning में जो lecture देखते हैं daily चार बजे मैंने उसका time set किया है nano magazine उसमें काफी सारे topics discuss करता हूँ तो आप लोग अपना time schedule set कर सकते हैं पहले 99 magazine देखें उसके बाद में उठके आप लोग अपना दूसरा काम स्टार्ट कर सकते हैं तो आपका दीन एक अच्छे से स्टार्ट होगा आपको यह लगए कि उठने के बाद में कुछ productive कर लिया है तो अपना time table उससे set कर सकते है morning में उठके अगर जिस किसी की आदत evening में पढ़ने के तो वो evening में पढ़िए जब अजिस्ती नहीं है बस यह है कि जिसे आपको लोग exam देने जाते है न morning में तो थोड़ा सा वहाँ पर वो हो जाता है कि बाइचान सबको जल्दी exam है तो उठने में problem रहती है तो थोड़ा सा आप लोग कोसिस कीजे कि रात को मतला जाते है फाइदे मत वही होता है कि morning में अगर जल्दी उठ जाए बागी तो यार देखिए आप लोग अपने हिसाब से कीजे जो भी आप लोग को suitable लगता है बस मेरा यह है कि lecture आप लोग को daily morning में चार बज़े मिला करेगा nano magazine का और पांच बज़े मिला करेगा जो second lecture आया करेगे है ठीक है तो यह आप लोग को focus रखना है आप अपना time table set कर लेते हैं तो multi member बोड़ी मतलब होसारे member हैं यहापर सबसे पहले तो एक chairman होता है और उसके साथ में 4 member होते है chairman चार मेंबर तो तोटल कितने होगे? पांच होगे टोटल मिलाक यहाँ पर. अब जितने भी यहाँ पर होगे, उसमें से सबसे पहले चेर्मैन के बारे बात करते हैं. चेर्मैन को अगर देखा जाए आप लोग, तो कौन होगा वो? रिटायर चीप जस्टिस ओफ इंडिया यह रिटायर भी हो सकता है, judge of supreme court. सेकन्ड बात क्या होई, serving यह फिर रिटायर, cheap justice of high court. जस्टिस नहीं, cheap justice of high court. इसके अलावा इनमें से जो चार मेंबर है, उनमें से 2 परसंट जो होगे, उनको knowledge होनी चाहिए human rights के बारे में. कि क्या-क्या human rights है, अगर हमारी country की बात करी जा रह यह तो बाहर में, तो जहां भी जो भी Human Rights से लेडिर जो भी इशु रहते हैं, उनकी study की जाती है, इन दो Member के द्वारा, और फिर उसी हिसाब से अपने program implement किये जाते हैं, ओके In addition, यह तो हो गए, यह तो मतलब 4 यह तो हम लोग ने देख लिए, तो यह तो अगर मालीजे यह यहाँ पर Chairman of National Commission for Minority, और यह यहाँ पर National Commission of SC, National Commission of ST और National Commission of Women, यह दोनों मैं अच्छे से discuss कर चुका हूँ, दोनों पर lecture है, एक एक lecture है दोनों के उपर, और काफी important है, तो आप लोग नीचे सारे link मिल जाएंगे, जितने भी lecture है वहाँ से ढूंड के इनको देख सकते हैं, ठीक है तो मतलब क्या है, जो भी इसका Chairman बनेगा, वो ex-officio member additional member बन जाएगा, किसका National Human Rights Commission का, मतलब extra यहाँ पर इसके लिए कोई choose करने की जुरत नहीं है इनको, तो यह बात आप लोग याद रखेगा, और जो main member है, वो आप लोग यहाँ पर देखने को मिल ही रहे हैं, ठीक है तो यह कुछ extra information है, जो कि आप लोग माइन में कई बर confusion create कर देती है, तो confusion create नहीं होना चाहिए किसी भी तरीके से next बात करते हैं, appointment की तो appointment की जब बात आती है, सबसे पहले chairman के बारे में देखें है, फिर member के बारे में देखते हैं तो chairman की अगर मैं बात करूँ, तो president यहाँ पर आता है, ठीक है president यहाँ पर इनको appointment करता है, और उसके recommendation पे पिर आगे हाँ पर ये मतलब इनको सारी पोश्ट दी जाती है सबसे पहले member देख लेते हैं तो कौन-कौन यहाँ पर member होता है तो 5 member तो आप लोगों यहाँ पर दिख रहे हैं Prime Minister हो गया, Speaker हो गया Deputys, यह आप लोग Deputy Chairman बोल सकते हैं आप राज सभा के यह हो गए इसके लावा Leader of Opposition in both the houses, both the house में जो Leader of Opposition होते हैं, मतलब दोनों house में अलग-अलग होगे ना तो दो Leader of Opposition होगे और यहाँ पर क्या होगया? एक ही होगया तो total मिला कितने member होगे? 6 member होगे 2 यहाँ पर होगे और 4 ही होगे तो total 6 member होगे इसके अलावा भी यहाँ पर consult किया जाता है अगर sitting judge of Supreme Court या फिर sitting judge मतलब जो working है, जो judge work कर रहा है वाँ पर, अगर उनको appoint करना है High Court का या फिर Supreme Court का जो work करना है फिलाल, तो only after consult and मतलब consult किया जाएगा किसके साथ में? Chief Justice of India के साथ में अगर उनको appoint करना है तो, तो ये भी आप लोग याद रह सकते हैं, Chief Justice of India जब आता है case में, जब यहाँ पर sitting judge मतलब जो work कर रहा है Supreme Court में, या फिर Chief Justice of High Court, अगर उसके बारे में जिकर किया जाता है तो जब Chief Justice of India या भी यहाँ पर picture में आ जाता है तो इसका मतलब, उस time पर यहाँ पर 7 member हो जाएंगे, normally यहाँ पर 6 member आप लोग बोल सकते हैं, 6 member ही याद रखेगा वैसे अब बात करता हूँ, यहाँ पर कारिया काल की जो इनका tenure रहता है या फिर किस तरीकी से इनको remove किया जाता है कारिया काल की बात करें तो यह काफी important है ऐसा different सा आप लोगो कहीं और देखने को नहीं मिलेगा 5 साल तो normally कहीं जगे देखने को मिल जाता है पर लेकिन 70 साल यह वाला आप लोग याद रखेगा मतलब या तो 5 साल complete कर ले जब उसको appoint किया गया है या फिर 70 साल age हो जाए तो जो भी पहले हो जाएगा तभी उसका काम complete हो जाएगा ठीक है 5 साल कैसे हो गया मतलब 70 साल कैसे लगा रहे है आप लोग माल लीजे जो person है उसकी age उस time पर 62 year है 62 year से 5 साल complete कर लेगा तो कितना हो जाएगा 67 year तो 5 साल पहले हो गए तो इसका मतलब retire हो गया या फिर अगर वो appoint किया गया 68 साल का ठीक है ना 68 साल का appoint किया गया है तो फिर क्या होगा 5 साल add करेंगे तो कितना हो जाएगा पांच साल एड करने पर 73 हो जाएगा पर लेकिन Maximaj क्या है? Maximaj है 70 यह तो क्या होगे है आपर उनली 2 साल रहेगा उससे पहली रिडार हो जाएगा तो यह process होता है 5 साल या फिर 70 यह का तो chairman जो रहता है और member जो रहता है not eligible देखे यह इनको independent बनाने के लिए किया गया है eligible नहीं है ना तो center government में job करने के लिए ना ही stoate government में job करने के लिए मतलब कहीं भी यह job नहीं कर सकते हैं वरना इनको लालज दिया जाता कि आप हमारे हिसाब से काम करो और फिर हमको आने वाले time में हम आपको यह वाली post provide करा देंगे तो फिर यह क्या करते हैं उनके हिसाब से काम करते हैं क्योंकि future में कोई अच्छी post मिलने के chances हो जाते थे तो इसलिए यहाँ पर इसको independent बनाने के लिए यह सब eligibility criteria खतम कर दिये हैं जिसे कि यह अपने काम पर पूरा focus दे सकें अब बात करते हैं प्रेजिडेंट प्रेजिडेंट इनको remove कर सकता है any member और chairman को ठीक है following circumstances है इन condition के उपर यहाँ पर इनको हटा सकता है यह अगर reason हो यहाँ पर तो पहला क्या है पहला क्या है पहला है अगर वो insolvent गोसित कर दिया जाता है insolvent मतलब दिवालिया अगर दिवालिया पाय जाता है मतलब अपने tax वगेरा pay करने के लायक भी नहीं है अपना उधार चुकाने के लायक भी नहीं है तो एक तो यह condition है दूसरा क्या है paid employment में कहीं पाया जाता है sunlip मतलब और लेडी हाँ पर job कर रहे हैं और लेडी हाँ पर salary ले रहे है और बराबर में खहीं और भी salary ले रहे है कुई और भी काम जोड़ रखा है तो वो भी नहीं होना चाहिए इसके अलावा जो unfit पाये जाता है unfit पाये जाता है किसी भी तरीके से दुरबलता पाये जाती है mind or body में तब भी या फिर unsound mind पाये जाता है मतलब पागलपन टाइप का जो इंसान है पागलपन के दोरे आने लगे कुछ इस तरीक कंडिशन पहें जाती है तो तब भी यहाँ पर इसको देकट court के दोरा declare कि यह भी सही नहीं है या फिर किसी का murder कर दिया किसी conviction में sentence में जेल हो गई है तो तब भी उसको यहां से हटाया जा सकता है तो पाँच condition तो यह आप लोग याद रखेगा जिसके दोरा इनको यहाँ पर हटाया जा सकता है किसके दोरा President of India के दोरा और वह इसको appoint करता है तो यह कुछ information है जिन से बार-बार question पूचे जाते है तो देखिए आप लोग इतनी सारी चीज़े day by day हाँ पर पढ़ रहे है सबसे best तरीका क्या है आप प्रीज उसको revise कर लिया किजे अगर revise करते रहेंगे तो चीज़े याद रहेंगी वरना ऐसे निकल जाएंगी जैसे गधे के सर पे से सींग गया जो कुछ पढ़ाया वो सब यहीं भूल जाओगे कहीं भी जाने वाला नहीं है अगर revision नहीं करोगे जो एक्जाम के point of view से पढ़ रहे है और जो normal ऐसे है जो आप अम knowledge के point of view से सुन रहे है उनके लिए सही है वो अपना mind खोल के सुने आराम से चीजे समझ में आई रही होगी अगर समझ में नहीं आती है तो नीचे comment box में आप लोग पूछ सकते हैं कि क्या point समझ में नहीं है तो doubt lecture भी ले लिया करोंगा करते हैं प्रेजिडेंट और भी काम है और भी ऐसे मतलब और भी ऐसी situation है जिन पर इनको remove कर सकता है अगर misbehave कर देते हैं मतलब जिस तरीके से मतलब बिलकुर नहीं कहते है कुत्तागीरी पर उतर गए है अगर कोई ऐसे काम कर देते हैं सुप्रिम कोट में भेजना पड़ेगा सुप्रिम कोट चेक करेगा कि misbehave किया है या नहीं करा है उसके बाद में प्रेजिडेंट इसको यह यहाँ पर important point है यहाँ पर रुक के थोड़ा चबजब चलिएगा प्रेजिडेंट उसके बाद में उसको remove कर सकता है कि किसी chairman को हटाना है या फिर member को हटाना है या फिर नहीं हटाना है next वाला point भी काफी important है यह भी आप लोग याद रखेगा central government decide करती है कि इनकी क्या allowances होने चाहिए क्या salary होनी चाहिए क्या इनको condition मिलनी चाहिए मतलब कैसे इनकी S.W.R.A.M. की जो वयवस्ता होनी चाहिए वो कैसे होनी चाहिए यह central government करती है यहाँ पर भी एक बात आप लोग याद रख सकते है वो क्या है वो यह है कि पारलेमेंट नहीं है नॉर्मारली बोला जाता है कि पारलेमेंट ने काम किया है पर Parliament नहीं आपर Government काम कर रही है, Central Government, ओके, यह आप लोग याद रखेगा, पर लेकिन ये भी है कि, ऐसन ये Government इनको दबाने के लिए, जब चाहिए उसको Change कर दे, एक बार इनका appointment से पहले ये Decide कर लिया गया, तो फिर पूरी इनकी Service में वो Change नहीं किया जाएगा, ये भी बात इसलिए भी हैंपर इस तरीके का Focus दिया गया है, तो यह आप लोग ज़रूर याद रखेगा, अब बात करते हैं, क्या-क्या function, क्या-का काम करते हैं, कहीं भी human right का, माना कि किसी भी अधिकार का, कहीं भी उलंगन हो रहा है, तो उहापर पिक्चर में आ जाते हैं, इसके अल पर उनको बचाया जा सकता था इसी तरीके से और भी कई सारे cases आते हैं जो मतलब camp लगा के किये जाते हैं और उनको फिर अच्छे से service नहीं provide कराती है तो वहाँ पर वो service अच्छे से provide कराई जा सकती है पर लेकिन उनको नहीं मिली तो वो सब चीजे भी जब इस तरीके से violation होता है तो वहाँ पर public servant को के खिलाप एक्सल लेने की बात की जाती है तो shoe motor एक्सल लेते हैं मतलब अपने आप एक्सल लेते हैं intervene कर सकते हैं any proceeding जो involved है मतलब एक violation अजाब पर human right हो रहा है और pending पड़ा हुआ है before the court तो वहाँ पर भी ये picture में आ जाते हैं इसके अलावा jail वागेरे में भी गूमते हैं jail में जाकर देखते हैं कहाँ पर क्या गलत काम हो रहा है तो हाँ पर भी उनकी देखे आखिर jail में कोई इंसान अगर बंद है माली जग कुछ भी करके गया है पर है तो इंसानी ना उसको जानवर की तरीक से थोड़ने treat कर सकते हैं जब तक की proof नहीं हो जाता है कि उसी ने गुना किया है तो तब तक वो बात देखी जाती है तो इसलिए बोला जाता है कि हाँ पर कि jail में अगर कोई है तो वो भी एक तरीक से मानवी है उसको भी एक मोका मिलना चाहिए सुदरनेगा तो एक living condition वहाँ पर सही होनी चाहिए इसके अलावा जो constitutional safeguard है बहुत सारे fundamental rights हमारे constitution ने provide दे रखे है अगर किसी भी इंसान को fundamental right नहीं मिल पाते है तो भी human right commission यहाँ पर picture में आ जाता है या फिर कोई safeguard दे रखे है बच्चों से related या फिर महिलाव से related या फिर बुजुर्ग जो होते है उनसे related तो तब भी human right commission जो ह study करता है देखता है जो क्या सही है क्या गलत है तब भी यहाँ पर यह अपना action लेता है इसके अलावा human right की बात आती है तो all over world में देखता है कि कहां पर क्या क्या working चल रही है और खुद का भी research करता है और जो अच्छी चीजे होती है हमारी society के लिए उसको फिर government को recommendation करता है कि यहाँ पर आप लोग यह चीज implement कर सकते हैं इससे यहाँ पर यह society को यह फायदा हो सकता है तो वो भी काम यहाँ पर human right commission करता है और इसके अलावा देखे literacy फैलाता है जो काम मैं कर रहा हूं यहाँ पर मतलब आप लोग को बता रहे हैं human right commission के बारे में अब आप लोग ने इसके साथ भी मिलकर यह काम करता है और कोई यहाँ पर इस तरीके का अगर फंडा पाय जाता है कि national human right है उनका उलंगर हो रहा है और कोई NGO हाँ पर work कर रहे है तो वहाँ पर भी यह picture में घुच जाता है ठीक है तो एक तरीक से आप लोग बोल सकते है कि खुला सांड है जहा पर यह आप लोग को ब्राबर में खड़ावा मिलेगा ठीक है इसके अलावा क्या बात की जारी है इसके अलावा बात की जारी है एक civil court की तरीके से काम करता है criminal court नहीं civil court जिस तरीके से हम लोग ने SC commission देखा था और ST commission देखा था वहाँ पर भी उनको civil court की power दे रखी थी कि को खहीं पर भी किसी को भी proceeding के लिए एक तरीक से बुलाया जा सकता है पूचा जा सकता है क्या सही है क्या गरत है ठीक है तो एक judicial character होता है इसमें इसी तरीके से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सेंटर और state government दोनों से information के लिए यहाँ पर बोल सकता है कि आप लोग यह information ले सकता है केस को soul करने में ठीक है चाहे वो center government की हो और चाहे वो state government की हो और इसके अलवा आप लोग देखते हैं NGO के साथ में तो corporate करके चलता ही है first hand information NGO से उठाता है मतलब जो वहाँ पर available था कोई person और उसने वो आखो देखी उसके सामने कुछ बाते हुई है ठीक है तो वह expiry of one year अगर कोई matter ऐसा हो गिया है कि वो एक साल पहले का है तो उसमें ये अपना हाथ नहीं डालेगा मतलब आज 28 नवंबर है अगर कोई अगर कोई मालिजाप 28 October 2016 में कोई case हो था तो तब ये उसमें नहीं जाएगा within one year के अंदर अंदर अगर कोई case होता है तो उसमें ये picture में आ जाता है पर एक साल पूरा होने के बाद में ये बात आ जाती है कि अब तक आप कहा थे अब तक अब नहीं दिखा है अब कहां से picture म आ रहे हो ये तो फाल्त के issue generate हो जाते हैं तो इसको थोड़ा अलर्ट भी रहना पड़ता है तो न्यूज वगर से जहां से भी इसको इंफोर्मेशन मिले थोड़ा सा अलर्ट इसको रहना पड़ता है जिसके कोई issue ऐसा नहीं बना रहे है कुछ और function है continue में थोड़ा और function द ये वो इंसान फाल्त में फस गया है तो उस टाइम पर जो ओटरेटी होती है central government या फिर state government या कोई भी authority होती है तो उनको compensation देना पड़ता है जो damage हुआ है victim का ये उसके लिए उसको recommend करता है ठीक है तो initiation करता है proceeding का या फिर कोई भी legal action का जो भी guilty servant है मनल ये कोई भी public servant है और interim relief के लिए मतलब एक immediate relief मिल जाए अगर कहीं पर earthquake वगरा आगया फिर कोई इस तरीक हाथसा हो गया वहाँ पर एक उसी time पर उसको relief दिया जा सके इसके लिए फोकस दे कर चलता है आगे क्या बात की जारी है आगे बात की जारी है supreme court की supreme court या high court को भी approach किया जा सकता है direction देने क जरूरी है वो उसको करेगा वो binding नहीं है उनके उपर मतलब मान भी सकता है या नहीं भी मान सकता है चाहे वो central authority हो चाहे वो government हो मतलब कोई भी हो चाहे state government हो चाहे center हो उसके ओपर depend है वो मान भी सकता है और नहीं भी मान सकता है तो ऐसा कुछ नहीं है कि वो मानेगा ही तो रिकमेंडेटरी टाइप का इसका नेचर है यहाँ पर लेक इसके पास में इस तरीके से कोई पावर नहीं है कि यह पनिस कर सके ठीक है मतलब कहने के लिए तो इसके पास में कोई पावर ही नहीं है एक तरीके से अगर देखा जाए पर लेकिन दूसरी साइड में आप लोग देखा जाए तो पावर भी है विदिन वन मन्त उनको अपना यह बताना पड़ता है कि उन्होंने क्या एक्शन लिया है जवाब दही है जिनको बोला गया है काम करने के लिए तो आप लोग इसको बिलकुल पावर लेस नहीं बोल सकते हैं अब उनको कुछ ने कुछ तो रिप्लाई करना ही करना पड़ेगा कि इसलिए मैंने ये step नहीं लिया है ये problem हो रही थी तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही कानि खताम है आप बिल्कुल नोटा के साथ में compare कर सकते हैं नोटा को आप बिल्कुल बेकार नहीं बोल सकते हैं क्योंकि अगर किसी एरिया में नोटा की संक्या जादा हो गई है वापर वोट में जब election में वोट डलते हैं तो उस ताइम पर अगर न न अबदा अब वाली संक्या जादा हो गई पर लेकिन दूसरी direction में अगर हम बात करें commission की अगर armed force से कोई बात आता है military army से कोई बात आती है वहाँ पर इसकी power थोड़ी limit कर दी गई है क्योंकि फंक्शन ही कुछ ऐसे होते हैं वहाँ पर कही सारे उनको ऐसे steps उठाने पड़ते हैं कि human right वाले issue अगर हमाँ पर लेकर चलेंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा तो हमाँ पर इसकी power थोड़ी limit है थोड़ा सा मतलब judiction भी थोड़ी limit कर दी गई है अगर देखा जाए तो क्या क्या है यहाँ पर सबसे पहली बात क्या है तो commission यहाँ पर central government से या फिर आप लोग बोल सकते हैं किसी भी authority से महाँ पर क्या करता है उनसे report मांग सकता है कि यह issue ऐसा हुआ है तो आप लोग report दीजे और उनको action के बारे में जो report देनी होती है वो तीन महीने का यहाँ पर time दी जाता है वो report जो रखी जाती है वो legislature के सामने रखी जाती है और उस पर discussion होता है discussion के बार में कई सारी बाते निकल कर आती है क्या क्या चीजे उसमें रहती है along with कि क्या क्या action उन्होंने recommendation जब दी थी क्यों कौन सी recommendation पर action लिये गए है और कौन कौन सी recommendation accept नहीं की गई है यह सारी बाते भी महाँ पर दी जाती है तो इसका क्या मतलब हो गया थोड़ा समझने कोजिस कीजिए देखिए मालीजे बीजेपी है आज की डिट में गवर्मेंट एक side में Congress है opposition में तो हो क्या गया कि इन recommendation को आप लोगों ने क्यों नहीं माना जब यह recommendation सही थी वहाँ पर तो वहाँ पर भी एक जवाई देव बनती है तो इस तरीके से आप लोग powerless body नहीं बोल सकते है National Women's Right Commission को वो opposition के लिए भी दरवाजा खोल देता है वहाँ पर जाके कि opposition भी एक check and balance का काम कर से question पूछ सके government से कि ये चल क्या रहा है भी या इसके बारे में आप लोग बताईए तो वहाँ पर भी आप लोग इसको देख सकते हैं direct तो यहाँ पर ऐसा नहीं कह सकते कि बिल्कुल power ही नहीं है इसके हाथ में अब अगर आप लोग किताब उठाके देखेंगे लक्समी कांथ बूक और उसमें chapter उठाके देखेंगे तो यहाँ पर दुनिया भर के ये इन्होंने addition ले रखे हैं पर लेकिन मैंने सारे include नहीं किये ठीक है तो यहाँ पर कुछ मैंने include कर लिया आप लोग को पता होना चाहिए देखें ऐसे तो time to time action लेता है यह सारी चीजे रटने की नहीं है पर 4-5 example आप लोग याद रख सकते हैं उन example को आप लोग use कर सकते हैं जब भी कोई answer writing कर रहे हैं फिर ऐसे रख रहे हैं भुक मरी के कारण हमारी country में किसी की भी death नहीं होनी चाहिए तो ये भी इनके द्वारा जो issue ते ही है commission के द्वारा उठाए गई है review किया है इन्होंने child marriage अगर child marriage की बात की जाते हैं तो किस तरीक से उसको restrain करना है 1929 उसको भी review किया गया था protection to the conviction of the human right on the right of the child ठीना तो इसके मतलब child के right के बारे में जब बात आती है वहाँ पर भी इनके कई सारी बाते लिकर के आई है sorry protection नहीं protocol की बात की जा रही है आपर protocol to the conviction on the right of the child ठीक है तो ये भी आप लोग याज रखेगा abolition of the child labor child labor को abolish करने की भी जब बात की जाती है तो उसके बारे में भी ये picture में आई है इसके अलावा एक guide किया गया है अगर sexual या violence की बात की जाती है against children मतलब किसी भी बच्चे के साथ में दुर वहवार किया जाता है किसी भी इनसान के साथ में तो उसके लिए भी उन्होंने guide book तयार की गई है मीडिया में कि ये बच्चो को बतानी चाहिए और ये parents को बतानी चाहिए जैकि normally क्या होता है घर में छोड़े छोड़े बच्चो होते है तो उनके साथ में कई बार गलत काम किया जाता है तो maximum duty बनती है parents की या फिर जो उसके family के इनसान है उनकी क्या duty बनती है कि बच्चो को गाइड करे अगर बच्चो के कोई भी private part पर कोई भी हाथ लगा रहा है तो कम से कम बच्चो को इतना guide करे कि आप लोग आती हमके बताएं कि अगर किसी ने आपके private part को touch किया है तो ठीक है तो उनको ये बाते कम से कम समझा सकते हैं और maximum ध्यान रखी है मतलब मालीजे बहुत से working होते हैं और घर पे बच्चों को छोड़के चले जाते हैं मतलब काम करने वाले घर पे रखते हैं वो बच्चों की पिटाई करते हैं उल्डे सिदे काम करते हैं तो उनपर भी आप लोगो कम से कम नज़ा रखने चाहिए बच्चों को बिल्खुल इस तरीकी से नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि वो इस टार्टिंग अप फेजी एक ऐसा फेज होता है जो उनकी पूरी लाइफ में काम आने वाला है अगर उस टाइम पर उनको इंग्णोर कर दिया जाए तो प्रोलम बहुत ज़ादा हो जाती है तो इस पर भी आप लोग ध्यान दिजेगा थोड़ा अगर वूमें की बात की जाती है दलिट से लेटर कोई भी इस्चू आता है अगर इन में से कोई भी धंसे नहीं मिल रही है तो तब भी ये पिक्चर में आ सकता है बिना किसी रोक टोग के तो ये सारी इसकी पावर आप लोग यहां पर देख रहे हैं तो आज के डिस्कसेन में इतना ही देखे तो आज के लिए इतना ही थैंक्स लोट फॉर लिसनिंग जै हिंद